कि अभी सिचुएशन काफी ठीक है क्योंकि रात में हमें दो हिस्सों पे काम करना था एक तो जो मशीन का प्लैटफॉर्म उसको पुखता करना था रिवेंप करना था वो अराम से हमने रिवेंप कर दिया और रिवेंप करने के बाद फिर मशीन चला करके ओगर को निकाल दिया और पाइप के मुह पर जहां पर थोड़ा सा कहीं पर दबाव था उसको दबाव को हटाने के लिए पाइप को काटने का काम अभी चल रहा है और मैं उम्मीद करता हूँ अगले घंटे में वो काम हमारा क जाए वो कंप्लीट हो जाने के बाद फिर हम जो हमारी normal प्रक्रिया है उसके लिए अपनी तयारी करेंगे मशीन में ऑगर भेजेंगे weld करेंगे नया हिस्सा और पर जोड करके नई drilling शुरू करेंगे उसमें हमारे लिए एक बहुत बड़ा positive है जैसे मैं कह रहा था पहले कुछ साथियों से आपके कि Parsons Company ने Ground Penetration Radar से जो study की है उसमें हमने ये पाया है कि अगले 5 मीटर तक 45 के beyond कोई metallic obstruction नहीं है इसका मतलब साफ है कि हमारी जो drilling है वो smooth होनी चाहिए क्योंकि जो मैं कह रहा था जब हम पुराना मलवा निकाल रहे थे उसमें हमें दो mangled pipes बिल्कुल ही घुमे हुए मुड़े हुए पाइप मिले है इसका मतलब पहले वो कहीं हमारे लिए उल्जन कर रहे थे अब हमारी उमीद काफी अच्छी मजी हुई है और हम आशा करते हैं कि हम आज शाम तक यह जो 20 मीटर फर्दर जो एरिया है उसका scanning मैंने आपको gpr का result बता दिया जी जी जी